नमस्कार दोस्तों, यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हम देखेंगे पावर मेज़रमेंट कितने मेथड से आप कर सकते हैं और कौन-कौन सी पावर को आप मेज़र कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, पावर मेज़रमेंट में हमने AC power method, AC power measurement में हमने देख लिया कि वाट मीटर मेथड जो होते हैं उनसे आप पावर मेज़र कर सकते हैं, जिसमें one watt meet, watt meter method, two watt meter method और थ्री वाट मीटर मेथड जो है वो हमने यूज़ किया। आज हम देखेंगे DC पावर मेज़रमेंट। ठीक है, अब देखिए DC पावर मेज़रमेंट में हम बात करेंगे ammeter voltmeter मेथड और दूसरा हम बात करेंगे voltmeter ammeter मेथड। तो चलिए शुरू करते हैं बिना देरी किए। तो देखिए दोस्तों, जैसा कि नाम में आपको समझ आ रहा होगा कि ammeter पहले आया है और voltmeter जो है वो बाद में आया है। तो इसमें ammeter पहले कनेक्ट होगा और voltmeter जो है वो बाद में कनेक्ट होगा। देखिए ये सर्किट डायग्राम है, ammeter यहाँ है और voltmeter यहाँ कनेक्ट किया और voltmeter को हमने आर एल के अक्रॉस, जिसके अक्रॉस आपको पावर मेजरमेंट करनी है उसके अक्रॉस आपने कनेक्ट कर दिया। अब देखिए दोस्तों, इसमें हम यदि पावर मेजरमेंट की बात करें तो देखिए वोल्टेज सोर्स है वो उसके अंदर जो करंट होगी हम मान लेते हैं वी एल है और लोड के अंदर करंट I L है। तो ammeter कौन सी करंट मेजर कर रहा है, ये I V plus I L, दोनों करंट मेजर करेगा। चलिए अब हम बात कर लेते हैं जो एक्टिव पावर होती है, ट्रू पावर, वो क्या होगी, वी एल I L. ठीक है, आप चाहें तो इसको पी टी से भी डिनोट कर सकते हैं, ट्रू पावर। और दूसरा हम बात करते हैं मेजर्ड पावर एम, वो कितनी होगी, वो देखिए voltmeter जो वोल्टेज मेजर कर रहा है वी एल है और ammeter जो करंट मेजर कर रहा है वो I L plus I V. ठीक है, यहाँ देखिए ये पावर मेजर्ड पावर जो है वो कितनी हो जाएगी, वी एल वी एल गुणा I L plus V L I V, ठीक है। अब देखिए यहाँ से आप मेजर्ड पावर जो है वो क्या लिख सकते हैं, ये देखिए ये वाला जो फॉर्मूला है ये आपका ट्रू पावर का हो गया, तो इसको आप पी टी लिख सकते हैं प्लस, अब देखिए यहाँ वी एल है, आई वी की वैल्यू जो है वो कितनी हो जाएगी, आई वी जो है यहाँ इस पॉइंट और इस पॉइंट के बीच जो वोल्टेज है कितना है, वी एल और वी वी एक ही बात है, वी एल डिवाइड बाई इस वोल्टेज सोर्स का जो रेजिस्टेंस है वो हम आर वी मान लेते हैं, तो ये आर वी, ठीक है। अब देखिए इसको आप क्या लिख सकते हैं, P T plus V L square divide by R V, और ये आपकी मेजर्ड पावर हो गई। अब देखिए मेजर्ड पावर जो है वाट मीटर मेथड से जो पावर है वो कितनी आएगी, वो ट्रू पावर जो होती है उससे ज़्यादा रहेगी। क्यों रहेगी, इस फैक्टर की वजह से। अब ये फैक्टर जो है ये कम कैसे हो सकता है, ये कम कब होगा, जब आर वी की वैल्यू आप ज़्यादा लेंगे, ठीक है। आर वी की वैल्यू ज़्यादा लेंगे तो ओवरऑल जो ये लॉसेज हैं ये क्या होंगे, कम हो जाएंगे ना। अब आप चाहें तो इसको इस तरह से भी देख सकते हैं कि आर वी की वैल्यू ज़्यादा तो लॉसेज कम, ये लॉसेज कम होंगे तो ये लगभग पावर जो है वो बराबर हो जाएगी, ठीक है। अब देखिए आर वी की वैल्यू ज़्यादा होगी तो इसका मतलब करंट जो है वो मैक्सिमम करंट इधर से पास होगी जो हमें चाहिए। तो ये मेथड जो है वो कहाँ यूज़ होगा, ये आपका इस रजिस्टर की वैल्यू जो है ना लो, तो ए पहले आया, तो ये कहाँ यूज़ होगा, जहाँ लो वैल्यू ऑफ रजिस्टर। इस मेथड को आप कहाँ यूज़ करेंगे, जिस रजिस्टर की वैल्यू लो होगी। चलिए अब हम बात कर लेते हैं दूसरे मेथड की, जिसका नाम है voltmeter ammeter method. तो इसमें भी वही है, वोल्टेज और करंट सोर्स। तो voltmeter जो है वो पहले कनेक्ट हो जाएगा। अब voltmeter जो होता है ना वो पैरेलल में ही कनेक्ट होता है, ये आप ध्यान में रखिएगा। और ammeter हमेशा सीरीज में कनेक्ट होता है इस तरह से।
अब देखिए आपको ये पता लग गया कि वोल्टेज जो है, वोल्टेज सोर्स, ये कौन से वोल्टेज को मेजर करेगा, V A और वी एल, क्योंकि दोनों सीरीज में है ना, तो वोल्टेज सोर्स जो है वो दोनों वोल्टेज को मेजर करेगा। अब देखिए मेजर्ड, ये सॉरी ट्रू पावर जो है वो तो उतनी रहेगी वी एल आई एल, लेकिन मेजर्ड पावर जो होती है ना वो कितनी आएगी, V A plus V L, क्योंकि वोल्टेज सोर्स जो है ना वो दोनों वोल्टेज को मेजर करेगा और ammeter जो है वो करंट मेजर करेगा, कौन सी, I L. अब यदि आप इसको और आगे एक्सप्लेन करते हैं तो मेजर्ड पावर जो है वो क्या आ जाएगी आपकी वी एल आई एल, ये वाला मैं पहले लिख रहा हूँ, और plus V A I L. ये वाली पावर कौन सी है, ये आपकी ये वाली पावर हो गई। तो मेजर्ड पावर जो है वो क्या हो जाएगी, पी टी प्लस, अब यहाँ देखिए आप ये जो वी ए जो लिखा है ये वी ए किसके बराबर हो जाएगा, इसके अंदर I L और इसका जो रेजिस्टेंस है आर ए, ठीक है। तो अब देखिए I L R A गुणा I L, इसको आप क्या लिख सकते हो, P M P T plus I L square R A, और ये क्या है, ये आपके लॉसेज हैं। अब इन लॉसेज को आप कम कैसे कर सकते हो, यदि आप आर ए की वैल्यू जितनी कम रखोगे तो लॉसेज भी कम होंगे, है ना। तो यहाँ आप ये कह सकते हो यदि आर ए की वैल्यू कम रखेंगे तो आर ए कम रखेंगे तो ये कहाँ यूज़ होगा, आर एल की वैल्यू ज़्यादा हो जाएगी, तो आर ए, इसका मतलब ये हो गया ये मेथड कहाँ यूज़ करेंगे, high resistance. Voltmeter ammeter method कहाँ यूज़ होगा, जहाँ रेजिस्टेंस की वैल्यू ज़्यादा होगी। हाई रेजिस्टेंस का मतलब ये हो गया कि रेंज जो है रजिस्टर की वो क्या रहेगी, वो रहेगी one kilo sorry one ohm से लेकर हंड्रेड किलो ओम जो है ये आपकी रेजिस्टेंस की वैल्यू रहेगी। और लो का मतलब ये हो गया कि वैल्यू जो है वो इसके नज़दीक हो, और हाई का मतलब हंड्रेड किलो ओम के आसपास हो, below hundred kilo ohm, hundred kilo ohm से कम।
और 100 किलो ओम से यदि ऊपर है तो उसके लिए मेथड्स जो हैं वो अलग मेथड हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए अब हम दोनों में कंपैरिजन कर लेते हैं। तो देखिए ammeter voltmeter मेथड और voltmeter ammeter मेथड, यहाँ देखिए ए टू we है तो पहले क्या आया, अल्फ़ाबेट में ए आता है ना, ए लो हो गया तो ये लो रेजिस्टेंस के लिए और ये हाई रेजिस्टेंस। दूसरा हम ये भी कह सकते हैं कि ammeter जो है, यदि आप सर्किट डायग्राम को देखोगे तो ammeter पहले कनेक्ट है, voltmeter बाद में कनेक्ट है लोड के साथ। इस केस में voltmeter पहले कनेक्ट है। अब पहले का मतलब आप सीरीज में नहीं कनेक्ट करना, क्योंकि voltmeter हमेशा क्या होता है, पैरेलल में कनेक्ट होता है। तो इसका कनेक्शन इस तरह से हो जाएगा, ए पहले है तो ए आपने पहले कनेक्ट कर दिया, voltmeter बाद में कनेक्ट कर दिया, वी पहले है तो voltmeter पहले, ammeter बाद में कनेक्ट कर दिया। ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए। Thank you.